Hello student, ksn chemistryclasses में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों आज हम हाई स्कूल में रासायनिक अभिक्रिया के बारे में हम बहुत ही पूरे चैप्टर को One shot video में कवर करेंगे और इसमें मैं ऐसे क्वेश्चन आपके लेके आया हूं कि इस बार बोर्ड के एग्जाम में SCIENCE के पेपर में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो video के साथ बने रहिए। मैं ऐसे पांच प्रश्नों को लेके आया हूं कि जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस video में इस बार बोर्ड परीक्षा में आएंगे ही हंड्रेड परसेंट। तो ये आपके लिए सरप्राइज है, कौन कौन से प्रश्न है उनके आंसर भी आज हम बात करेंगे, तो video के साथ बने रहिएगा जिससे आपको वो पांच प्रश्न पता चल सके। चलिए पहला क्वेश्चन कौन सा है, रासायनिक अभिक्रिया। देखिए रासायनिक अभिक्रिया क्या है, रिवीजन चल रहा है, ये धमाकेदार रिवीजन सीरीज चल रही है, तो इस सीरीज में आप बने रहेंगे तो आपको मजा आने वाला है। यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे रासायनिक अभिक्रिया की। तो रासायनिक अभिक्रिया क्या होता है, जब दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में मिलकर एक नए पदार्थ का निर्माण करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। मैंने क्या रिपीट किया, मैंने कहा जब दो या दो से अधिक पदार्थ, एक पदार्थ ये हो गया, दूसरा पदार्थ ये हो गया, दो पदार्थ आपस में मिलकर एक नए पदार्थ का निर्माण कर दें तो जाहिर सी बात है उसे क्या कहेंगे, रासायनिक अभिक्रिया कहेंगे। एग्जाम्पल के माध्यम से अगर हम लोग समझें इसको, एग्जाम्पल के माध्यम से, तो यहाँ देखिएगा मैग्नीशियम की क्रिया हाइड्रोजन क्लोराइड से कराई गई तो यहाँ बन गया M G C L two यानी मैग्नीशियम क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस क्या हुई आपकी अलग निकल गई। तो दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में क्या कहलाते हैं, क्रिया करते हैं, नए पदार्थ का निर्माण करते हैं तो उसे कहते हैं रासायनिक अभिक्रिया। यहाँ पर आप देखोगे इधर जो भी लिखा है, इधर जो भी लिखा है, ध्यान दीजिए, इधर जो भी लिखा है ये क्या सब है, अभिकारक हैं। एक मिनट, कलर कहाँ गया, इधर जो भी लिखा है ये क्या है, अभिकारक है, और इधर जो भी लिखा है ये क्या है, उत्पाद है। तो दरअसल जो इधर चीज लिखी हो उसको अभिकारक कहते हैं और इधर जो चीज लिखी होती है उसको क्या कहते हैं, उत्पाद कहते हैं। आगे बात कर लेते हैं बेटा हम लोग, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें मैं दो क्वेश्चन लेके आऊँ, यानी आपका ये पहला क्वेश्चन है ऑक्सीकरण अभिक्रिया, ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर दो हज़ार बीस बिल्कुल जैसे लग रहा है, बिल्कुल ये दो हज़ार बीस के लिए ही बना था ना, और भी बार आया होगा मगर यहाँ पे जगह नहीं है, इस वजह से इसमें इन्होंने छापा नहीं है। ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्या होती है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्या होती है, योग अभिक्रिया क्या होती है। तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्या है, ऑक्सीजन का जुड़ना क्या है, ऑक्सीकरण, और वहां पर ऑक्सीजन का हटना क्या है, आपका अपचयन कहलाता है। तो ऑक्सीजन का अब क्या कहलाएगा, ऑक्सीजन का जुड़ना, यानी ऑक्सीजन का जुड़ना ही क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण कहलाता है। ये हाई स्कूल की डिफिनीशन है। और भी है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का त्यागना, ये क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण कहलाता है, मगर हमको इतना डीपली नहीं जाना है, आपको सीधे सीधे बता देना है कि ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण कहलाता है। तो एग्जाम्पल के माध्यम से देखिए, यहाँ पर कार्बन के साथ क्या जुड़ गया, ऑक्सीजन जुड़ गया, बन गया कार्बन डाई ऑक्साइड। सल्फर के साथ ऑक्सीजन जुड़ गया, क्या बन गया, सल्फर डाई ऑक्साइड। ठीक है, इस प्रकार देखोगे कि यहाँ पर हमने आपको ये दो रिएक्शनें काफी सरल हैं, इनको पेपर में लिख के आइएगा। ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण। सबको तैयार हो गया, बिल्कुल तैयार हो गया। पहला क्वेश्चन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट दो हज़ार बीस में आया है, इस बार भी आने के चांसेस के बनते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए कौन सा है, अगला क्वेश्चन है ऊष्माक्षेपी व ऊष्माशोषी। ये क्वेश्चन बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी अभी बिल्कुल समझ लीजिए, अभी नोट कर लीजिए, ऐसा क्वेश्चन आपको दोबारा पेपर में आने के मतलब या ये ना सोचे कि दोबारा पेपर में नहीं आएगा, इस बार भी पेपर में ये आएगा। देखिए आपको क्या करना है, अब आपको सिर्फ इतना अगर video भी देख रहे हैं तो इसको लाइक कर दो, थोड़ा सा मजा आ रहा हो तो लाइक कर दो सभी लोग, है ना। अब ऊष्माक्षेपी अपक्रिया क्या कहलाती है, यानी दहन। ऊष्माक्षेपी का एक नाम और है दहन, उसको भी ध्यान रखिएगा, कंबशन। यानी ऊष्माक्षेपी की अपवाह रासायनिक अपक्रिया जिसमें ऊष्मा का क्या होता है, ऊष्मा आपकी निकलती है, है ना, ऊष्मा उत्पन्न होती है, वह रासायनिक अपक्रिया जिसमें ऊष्मा निकलती है वो क्या कहलाती है, ऊष्माक्षेपी अपक्रिया कहलाती है। और वह अपक्रिया जिसमें ऊष्मा क्या होता है, ऊष्मा का अवशोषण होता है, वो कहलाती है ऊष्मा शोषी अपक्रिया। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, मीथेन की क्रिया अगर ऑक्सीजन के साथ करा रहे हैं तो कार्बन, हमेशा ध्यान रखिएगा, दहन अगर शब्द आ जाए तो अगर हाइड्रोकार्बन ले रहा है, हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं, ऐसे यौगिक जो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बने होते हैं उनको हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो मीथेन क्या है, एक हाइड्रोकार्बन है, ये ऑक्सीजन के साथ क्रिया कर रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड और जल ही बनाएगा। और यहाँ पर देखिए क्या निकल रही, ऊष्मा निकल रही है। अगर ऊष्मा निकल रही है, इधर ऊष्मा है, तो जाहिर सी बात है वो ऊष्माक्षेपी कहलाएगी। और ऊष्मा शोषी कहाँ होगी, अगर नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को जोड़ने में नाइट्रिक ऑक्साइड जो बनता है तो यहाँ पर ऊष्मा इसे देनी पड़ती है, जो ऊष्मा हम दे रहे हैं इसको कहलाते हैं ऊष्मा शोषी। यानी कोई रासायनिक अपक्रिया में ऊष्मा अवशोषित हो रही है तो ये कहलाएगी ऊष्मा शोषी, और जो ऊष्मा उत्पन्न कर रही है, निकाल रही है, वो क्या कहलाएगी, ऊष्मा क्षेपी। यहाँ नाइट्रोजन और ऑक्सीजन क्रिया करके नाइट्रिक ऑक्साइड बना रहे हैं, ये कैसी अपक्रिया है, ऊष्मा शोषी अपक्रिया है। तो आपका ये क्वेश्चन बिल्कुल देखिए, दो क्वेश्चन हमने आपको बता दिया, अभी तीन क्वेश्चन बाकी हैं, बिल्कुल video के साथ बने रहिएगा। अच्छा हाँ, channel को थोड़ा सा आप लोग सब्सक्राइब भी कर लिया करो, जिससे हम क्या हो और भी मोटिवेशन मिले और साथ में अच्छे अच्छे video हम लोग ऐसे ही लाते रहें। अब देखिए हम बात कर लें, हमारा टॉपिक कौन सा है, sanksharan व vikritgandhita। sanksharan क्या होता है, देखिए आपको ही पता है कि आसपास क्या होता है, जब काफ़ी नमी होती है या अम्ल होता है तो उसके संपर्क में चीज़ें वस्तुएं आती हैं, धातुएं अगर संपर्क में आती हैं तो वहाँ क्या होती है कि वह संक्षारित होता है। संक्षारित प्रक्रिया को sanksharan कहते हैं। यानी आप देखोगे घर में चांदी, आपके जो माता या बहनें होती हैं वो क्या होती है, चांदी पहनती है, चांदी की पायल या पहनती है तो चांदी में देखते हो काली काली परत चढ़ जाती है, इसे क्या कहते हैं, sanksharan. लोहे को बहुत दिन, लोहे को बाहर छोड़ दो तो नमी पाके उसमें क्या होती है कि रेड ऑक्साइड की मूर्छा लग जाता है, जिसे अपनी भाषा में कहते हैं जंग लग जाता है, उसे sanksharan कहते हैं। सोने के ऊपर भी क्या होता है, तांबे के ऊपर देखिए हरी परत चढ़ जाना, ये क्या है आपका sanksharan है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें क्या होती है, sanksharan, यानी किसी चीज़ के ऊपर चाहे वो नमी हो चाहे अम्ल हो, इसकी है ना, उसके कारण अगर उसमें संपर्क में आती हैं तो वह क्या होती है, संक्षारित होती है। यानी ये अब देखिए sanksharan की क्रिया बहुत ही क्या होती है, धीमी होती है, है ना। अब लोहे को आप डाल दीजिए दस बीस साल में लोहा कहीं गल पाएगा, तो ये क्रिया बहुत धीमी है। अब देखिए बात कर ले vikritgandhita की। vikritgandhita क्या होती है, आपको पता है जब वसा तेल में चीज़ें जो बनाई जाती हैं अगर उनको कुछ दिनों तक रख दिया जाए तो उसमें ऑक्सीजन से क्रिया हो जाती है और वो ऑक्सीकृत हो जाते हैं। ध्यान रखिएगा वो क्या हो जाते हैं, ऑक्सीकृत हो जाते हैं, जिससे उनमें एक स्मेल आने लगती है। यानी आज आप समोसा बनवा, जैसे किसी दुकानदार ने बनाया और आज का समोसा आपको परसों दे दिया तो उसमें क्या होगी, जैसे ही आप खाओगे कहोगे ओफो इसमें तो आलू में स्मेल आ रही है, यानी गंध आ रही है, तो इसी को कहते हैं vikritgandhita। क्या कहते हैं, vikritgandhita, जिससे उसका स्वाद क्या होता है बिल्कुल खराब हो जाता है, इस प्रक्रिया को कहते हैं vikritgandhita। अचार व मुरब्बों में खुली वायु में रख देने पर खराब हो जाना, यह क्या कहलाता है, vikritgandhita।
यानी क्या समोसे को अगर खुली वायु में रख दोगे तो उसमें ऑक्सीजन से क्रिया हो जाएगी, ऑक्सीकृत हो जाएगा और उसमें उसका स्वाद बदल जाएगा, इसी को कहते हैं vikritgandhita. तो क्या मैंने बोला, वसा व तेल से बनी हुई जो वस्तुएं होती हैं उनमें वो ऑक्सीजन से क्रिया करके ऑक्सीकृत हो जाती हैं। देखिए साइंटिफिक भाषा आपको लिखनी है, ऑक्सीकृत हो जाती हैं, उसमें विशेष गंध आने लगती है, यानी स्मेल आने लगती है, उसको कहते हैं vikritgandhita, ठीक है। अब देखिए तीसरा क्वेश्चन आपका क्या है, रेडॉक्स अपक्रिया है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस बार के पेपर में इसको आना ही चाहिए। रेडॉक्स अपक्रिया क्या होती है, वह रासायनिक अपक्रिया जब ऑक्सीकरण और अपचयन एक साथ होता है, यानी कोई रासायनिक अपक्रिया लिखी हुई है उसमें ही ऑक्सीकरण हो रहा हो, उसी में अपचयन हो रहा हो, तो वो क्या कहलाएगी, रेडॉक्स अपक्रिया कहलाएगी, यानी ऑक्सीकरण अपचयन अपक्रिया कहलाएगी। रेडॉक्स अपक्रिया का एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पर क्या लिख रखा है, कॉपर ऑक्साइड है, ये हाइड्रोजन से क्रिया कर रहा है ना, कॉपर ऑक्साइड क्या कर रहा है, हाइड्रोजन से क्रिया कर रहा है, ये बनाएगा ये, ये ऑक्सीजन। देखिए कॉपर ने क्या किया, ऑक्सीजन को निकाल दिया और ये हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन मिल गया, यानी यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पे आपका ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण कहलाता है, यानी हाइड्रोजन के पास देखिए ऑक्सीकरण नहीं था, इस हाइड्रोजन के पास ऑक्सीकरण आ गया, तो यह क्रिया क्या कहलाएगी, ऑक्सीकरण कहलाएगी। इस कॉपर के पास आप देखोगे यहाँ पर, इस कॉपर के पास देखोगे यहाँ पर इस ऑक्सीजन था और यहाँ ऑक्सीजन नहीं है, यानी ऑक्सीजन का निकलना क्या कहलाता है, अपचयन कहलाता है। ऑक्सीजन का निकलना क्या कहलाता है, अपचयन कहलाता है। ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाता है, आपका ऑक्सीकरण कहलाता है। तो इसी अपक्रिया में ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों हो रही हैं, तो इसका मतलब ये आपकी रेडॉक्स अपक्रिया है। अगर आपसे ऑक्सीकरण पूछता है तो इसी रिएक्शन को लिख दीजिए, अगर अपचयन पूछता है इसी रिएक्शन को लिख दीजिए, अगर रेडॉक्स अपक्रिया लिखता है तो इसी रिएक्शन को लिख दीजिए। देखिए एक रिएक्शन से लोग दो, मतलब एक, एक पंथ दो काज होते हैं, यहाँ एक पंथ तीन काज हो रहे हैं, यानी एक रिएक्शन से तीन तीन आप डिफिनीशन लिख रहे हो, एक ही एग्जाम्पल सब में चिपका दे रहे हो। इससे सरल कुछ नहीं होता। ksnchemistryclasses केवल आपके लिए ये वीडियो लाया है, सबसे सरल। तो जाइए चैनल को शेयर भी कर दीजिए, इतना बढ़िया काम कर दीजिए जाके, और मजा आ जाए जिससे यहाँ पर, है ना, बिल्कुल रोमांचकारी वीडियो होने चाहिए। जैसे इस समय स्टेटस बनाते हैं वैसे मेरा भी स्टेटस बिल्कुल ऊपर जाना चाहिए। देखिए ये रिएक्शन आपके तीन क्वेश्चन हो गए। अब बात कर लेते हैं हम लोग वियोजन अपक्रिया की। वियोजन का मतलब क्या है आपको पता होना चाहिए। वियोजन अपक्रिया वह रासायनिक अपक्रिया जिसमें यौगिक अपने अवयवों, तत्वों तथा छोटे छोटे सरल यौगिकों में वियोजित हो जाता है। यानी वियोजन का मतलब यहाँ मैं बात करूँ तो टूटना, यानी क्या हो, कोई एक आपका यौगिक है, कोई भी मतलब यौगिक है, वो क्या हो, दो या दो से अधिक भागों में टूट जाता है, छोटे छोटे भागों में टूट जाता है, इसको क्या कहते हैं, वियोजन कहते हैं, वियोजन अपक्रिया कहते हैं। यह अपक्रिया ऊष्मा, प्रकाश, विद्युत द्वारा संपन्न होती है। वियोजन अपक्रिया निम्न दो प्रकार की होती है, एक ऊष्मीय वियोजन होता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। यहाँ पर अगर हम बात कर लें वियोजन अपक्रिया के उदाहरण के द्वारा, तो यहाँ देखिएगा, यहाँ पोटेशियम क्लोरेट, पोटेशियम क्लोरेट को अगर हमने तोड़ा तो पोटेशियम क्लोरेट यहाँ मैग्नीज डाइऑक्साइड की उपस्थिति में टूटेगा, यहाँ पर नहीं लिखा है, यहाँ पर एम एन ओ टू की उपस्थिति में ये टूटेगा, तो ये पोटेशियम क्लोराइड व ऑक्सीजन के में टूटेगा। यानी पोटेशियम क्लोरेट को अगर हम तोड़ेंगे मैग्नीज डाइऑक्साइड की उपस्थिति में तो पोटेशियम क्लोराइड व ऑक्सीजन में ये टूटेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
इसी तरह। तो अब वियोजन अपक्रिया आपको समझ में आ गया, ठीक है। अब विस्थापन अपक्रिया क्या है, ध्यान दीजिएगा। विस्थापन अपक्रिया, विस्थापन का मतलब होता है यानी कोई चीज़ आपको क्या करे, विस्थापन या प्रतिस्थापन। ये चौथा क्वेश्चन है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी को हम देख, देख रहे थे कहाँ गया ये। अच्छा देखिए चौथा क्वेश्चन जो है आपका, तीन क्वेश्चन मैं इंपॉर्टेंट बता चुका हूँ। अभी ये चौथा है प्रतिस्थापन अपक्रिया, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। प्रतिस्थापन क्या होता है, प्रतिस्थापन में वह रासायनिक अपक्रिया, यहाँ ध्यान दीजिए, वह रासायनिक अपक्रिया जिसमें कोई यौगिक के अणु के किसी एक परमाणु या समूह के स्थान पर दूसरा आ जाता है। यानी आप जहाँ बैठे हैं, यानी जहाँ आप जिस सीट में बैठे हैं, आपको हटा कर कोई दूसरा व्यक्ति वहाँ बैठ जाता है, तो इसी को विस्थापन या प्रतिस्थापन कहते हैं। यानी क्या होता है कि यहाँ पर अधिक जो अधिक मतलब जो शक्तिशाली तत्व होता है वो छोटे वाले तत्वों को क्या करता है, हटा के उसकी जगह ले लेता है, उसी को कहते हैं प्रतिस्थापन या विस्थापन अभिक्रिया। यहाँ पर एग्जाम्पल के माध्यम देखिए, ये आए आयरन, यानी आयरन है, लोहा है, ये कॉपर सल्फेट का विलयन है। यहाँ पे आयरन क्या करेगा, ये आयरन जो सी यू को विस्थापित कर देगा, अलग कर देगा, नीचे बैठ जाएगा और ये फेरस सल्फेट आपसे बना लेगा। यहाँ पर देखिए मैग्नीशियम क्लोराइड क्या करेगा, यहाँ पर मैग्नीशियम क्या करेगा, सॉरी मैग्नीशियम क्या करेगा, क्यूप्रिक क्लोराइड के साथ क्रिया करेगा, तो ये कॉपर को फिर नीचे से बैठा देगा और यहाँ मैग्नीशियम क्लोराइड आपका बना लेगा। इस तरह दो एग्जाम्पल आप पेपर में लिख के आइएगा प्रतिस्थापन अपक्रिया में। आप एक और भी लिख सकते हैं, यहाँ पर अगर हम बात कर लें, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, मैं एक रिएक्शन आपको पर्सनल अपनी तरफ से बता रहा हूँ। यहाँ पर आप क्या लिख सकते हैं, यहाँ मेथेन लिख सकते हैं, मेथेन लिख सकते हैं और इसकी क्रिया सी एल टू से करा लीजिए प्रकाश की उपस्थिति में। किसकी उपस्थिति में, प्रकाश की। तो यहाँ पर H कितने दिख रहे हैं आपको, चार, है ना, एक H और एक Cl लेके क्या निकल गया, HCl निकल गया। और यहाँ कितने बचे हैं, सी एस थ्री और एक Cl बचा है, ये Cl, C S three C L को कहते हैं मेथिल क्लोराइड और इसको कहेंगे हाइड्रोजन क्लोराइड। ये भी एक प्रतिस्थापन अभिक्रिया है। सी एच फोर को कहेंगे मेथेन और सी एल टू को क्या कहेंगे, क्लोरीन। तो इस प्रकार ये भी एक प्रतिस्थापन अभिक्रिया है। आई होप आपको ये समझ में आई होगी बढ़िया अच्छी तरीके से। देखिए प्रतिस्थापन अभिक्रिया समझ में आ गई। अब आगे बात कर लेते हैं हम लोग। अब देखिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, जो अब पांचवा क्वेश्चन आज का हमारा है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लगता नहीं है मगर देखिए एनसीईआरटी 2018 में यह पूछा गया है कि जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है। तो बेहद ध्यान रखिएगा, ये आयरन क्या करेगा, आयरन तुरंत कॉपर सल्फेट के विलयन के साथ क्या करेगा, कॉपर को नीचे बैठा देगा और उसके साथ ये F E S O four क्या करेगा, मिलके मतलब क्या होगा, F E S O four बना लेगा। तो यहाँ पर लोहा जो होता है कॉपर की अपेक्षा अधिक क्रियाशील है। आपको पता है विद्युत रासायनिक श्रेणी में आयरन ऊपर है और कॉपर कहाँ है, नीचे है। तो इसलिए यह कॉपर सल्फेट के विलयन में से कॉपर को विस्थापित कर देता है। यह क्रिया निम्नवत है जो मैंने आपको दिखाई। अब क्रिया के फलस्वरूप विस्थापित कॉपर लोहे की कील के ऊपर जम जाता है। विस्थापित जो कॉपर है लोहे की कील के ऊपर जम जाता है तथा आयरन सल्फेट का विलयन बना लेता है। यहाँ पर देखिए किसका विलयन बना रहा है, आयरन सल्फेट का विलयन आपका बना रहा है। तो ध्यान रखिएगा इसका रंग क्या होता है आपके सामने, कॉपर जिसका रंग कॉपर सल्फेट के विलयन से हल्का होता है। तो कहने का मतलब है, सीधे सीधे ध्यान रखिएगा, आयरन क्या करेगा, कॉपर सल्फेट के विलयन से कॉपर को हटा देगा, वहाँ उसकी जगह ले लेगा, क्योंकि आयरन क्या है, वैद्युत रासायनिक श्रेणी में ऊपर है और कॉपर कहाँ है, नीचे है, इसलिए क्या होता है, जिसका रंग कॉपर सल्फेट के विलयन से, से क्या होता है, हल्का होता है। इस तरह आपने पांच क्वेश्चन इस टॉपिक में आज पढ़े हैं। ये पांचों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इस बार बोर्ड एग्जाम में इनमें से कोई ना कोई आना है, हंड्रेड वन परसेंट। इसको तैयार कर लीजिए, नोट्स बना लीजिए, अभी भी नहीं बिगड़ा है, क्योंकि इस बार जो रिवीजन सीरीज चल रही है इससे भयंकर कुछ नहीं है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है।